सब्सक्राइब कीजिए फ्री हिंदी एडवाइस चनल को और बिल आइकोन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट सुडियो को सबसे पहले अपने मोबाइल पर देखने के लिए रात के भोजन के पहले और बाद में कुछ आदतों का ध्यान रखना आपके स्वास्ते के लिए उप्योगी वह बहतर होता है खाने के तुरंद बाद स्नान ना करें यदि आप रातरी भोजन के उपरांथ स्नान करते है तो इससे आपके शरीड के तापमान में कमी हो जाती है जबकि भोजन के पाचन के लिए और पीट की और अथिक तीवर रख्त प्रवा की आवश्यक्ता होती है इसलिए भोजन के उपरांथ स्नान करने से पाचन क्रिया में बादा पहुंचती है जिससे आपकी पाचन क्रिया खराब हो सकती है भोजन के बाद ततकाल सोने ना जाए गर्मा गर्म रात्री का भोजन आनल लेने के बाद ततकाल बिस्तर पर सोने चले जाना आपके लिए हानिकारक हो सकता है इसलिए इस क्रिया से आपको हाठ बन, सिने में जलन और ब्लोटिंग की समस्या हो सकती है क्योंकि खाने के तूरंत बाद लेटना आपकी पाचन की प्रक्रिया को धीमा कर सकता है जिससे आपकी पाचन प्रक्रिया भी दोस्ट पूर्ण हो सकती है दातों में ब्रस करें रातरी भोजन के बाद दातों में ब्रस करना दातों से प्लैक को हटाने मुह के pH को ब्रभाविन करने और दांतों को स्वस्थ और साप रखने में बहुत सहायक होता है लेकिन इसके लिए खाने के तुरंद बाद ब्रस नहीं करना चाहिए बलकि खाने के पश्चात 30 मिनिट के अंदराल तक इंतिजार के बाद दातों में ब्रस करना उचित होता है रात के खाने के बाद तहलना स्वास्ते प्रद होता है रात के बोजन के बाद तहलने के लिए आपको कोई एक गंठे तक चलने की आवश्यक्ता नहीं है इसके लिए आप सिर्फ 15-20 मिनिट के लिए अपने घर में या उसके आसपास तहलने का कारिय कर सकते है जो आपके लि पर अनावश्यक दवाव डालते हैं जो पाचन क्रिया में बाधा पहुचाने और पेट की जलन के लिए जिम्मेदार होते हैं फलका सेवन ना करे रात के खाने के तुरंत बाद यदि आप खाने के ततकाल बाद फलका सेवन करते हैं तो यह आपके पाचन तंतर के लिए उचित नहीं होता है क्योंकि इससे सरीर के लिए उचित प्रकार से बोजन के पाचन में कठिना होने लगती है इसलिए बोजन के तत क्योंकि यह आपकी पाचन क्रिया को दोचपूर्ण बना सकता है। बोजन को निगलने के लिए या बोजन अटकने पर आप सहायता के लिए बोजन के समय पाने की थोड़ी सी मात्रा का सेवन कर सकते हैं। खाना खाने के तुरंद बाद धुम्रपान करना नुक्सान दे है। रात्री बोजन के तुरंद बाद धुम्रपान करना आपके लिए नुक्सान दे हो सकता है। क्योंकि यह आपके lower, asophysical, sphincter को सूस्तिया धिमा करके दिल की उत्तेजना या धरकन को बढ़ावा देने में सहायक होता है। हाला कि किसी भी समय दुम्रपान करना सेहत के लिए हानिकारक होता है। बेल्ट को ढिला करके ना करे रात का भोजन। रात के भोजन के पहले या भोजन के बाद आपके बेल्ट को ढिला करने की आदत आपके पेट की मास पीशो को सिथिल कर सकती है। जिससे कि आपके पेट का उभार दिखने लगता है और पेट बढ़ा हो सकता है। क्योंकि अगर आपको अपने बोजन के समय या बोजन के उपरांथ बेल्ट को ढिला करने की जरूरत पड़ती है तो यह आपके द्वारा आवशकता से अधिक बोजन कर लेने की और इसारा करता है जो कि आपके स्वास्ते के लिए अच्छा नहीं होता है अगर आप इस वीडियो और हमारे चैनल के अन्य वीडियो में दी गई जानकारी पढ़ना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट freehindiadvise.com पर जरूर विजिट कीजिए जिसमें वीडियो के साथ साथ टैक्स में भी सब जानकारी उपलब्द है इसके साथ साथ इस वीडियो को ला